वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
अंबानी के घर के बाहर जो स्कॉर्पियो में जेलेटिन मिल रहा है उसमें 20 स्टिक जेलेटिन के मिल रहे हैं। फिर manshukh hiren उसका कंप्लेन करता है, वो कंप्लेन सुनते नहीं है। अ, sachin vaze का फ़ोन आने के बाद manshukh hiren की कंप्लेन ली जाती है कि उनकी गाड़ी चोरी गई है, उसके बाद उनकी कंप्लेन दर्ज होती है। फिर जो व्यक्ति उसकी इंक्वायरी कर रहा है उसकी डेड बॉडी इंक्वायरी करने, जो इंक्वायरी में आया है उसकी डेड बॉडी खाड़ी में मिलती है। उसी व्यक्ति को उसकी जवाबदारी दे दे जो इसका हत्या करता है। ऐसा sachin vaze है, 17 साल सस्पेंडेड जो अधिकारी रहा है, 17 वर्ष जो वो सस्पेंड एक अधिकारी घर में बैठा था, उस समय में वो किसके लिए काम कर रहा था? 17 सालों से वो उद्धव ठाकरे जी के लिए काम कर रहा था मातोश्री पर, एज ए उनका घर में काम करने वाला, उस तरीके से वो काम कर रहा था। और जितने काम, जितनी वसूली पूरे महाराष्ट्र में होनी थी, उसकी वसूली पूरे मुंबई की वो sachin vaze करते थे। और ऐसे जैसे उद्धव ठाकरे की सरकार और ये चेयर पे आए, उसी दिन उन्होंने परमवीर सिंह को फोन करके कहा कि sachin vaze को रीज्वाइनिंग करनी है, किस बेस पे आप करोगे उसको ज्वाइन करके लेना, और वो इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट क्राइम यूनिट उनको देना है, उसका हेड बना के उनको दिया। और ये पूरे सब्जेक्ट में किसी को मार डालना, 100 करोड़ की वसूली अगर महीने की करते तो पूरे महाराष्ट्र में चिट्ठा देख लीजिए कितने करोड़ों की वसूली वो कर रहे होंगे। जब इस पे मैंने सदन में बात की और रियल चीज़ों पे बात की, जो मुझे संविधान ने अधिकार दिया है, जो मेरे लोगों ने मुझे चुन के यहाँ भेजा है, उनके अधिकार के अनुसार मैंने वहाँ पे बात रखी। तो इतनी बात रखते बराबर पूरे शिवसेना के अरविंद सावंत जी को ज़्यादा मिर्ची लग गई। जैसे मैंने ख़त्म किया बोलना, उस समय उन्होंने क्रॉस करते जब जाने लगे तो 2 सेकेंड का ब्रेक लेके उन्होंने बोला, अब तुम्हारी बारी है, तुम्हें जेल के पीछे भेजना है। तो थोड़े देर के लिए तो मैं ब्लैंक हो गई कि इन्होंने क्या कहा। मुझे स-, अ, अ, थोड़ा सा अपने आप में भ्रम हो गया कि मैंने कुछ गलत सुन लिया। तो मैंने पीछे मुड़ के देखा, मेरे कलीग बैठे थे भरत करके, अ, राजमंत्री उनका एरिया डिस्ट्रिक्ट है, उनको पूछा whether you heard, you heard something. तो ही इमीडिएटली मुझे उन्होंने बोला कि मैंने सुना नवनीत, उन्होंने कहा कि तुमको अभी जेल के पीछे भेजना है। तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये डायरेक्टली हाउस के अंदर मुझे आप थ्रेटनिंग कर रहे हैं, आप मुझे डरा रहे हैं। मैंने आज ओम बिरला जी के लिए, अ, को पत्र लिखा है, 100% मैं पुलिस स्टेशन में भी इसके, अ, इसकी तकरार करूंगी।
अमरावती से सांसद नवनीत राणा ने आज आप पे इल्जाम लगाया है कि आपने उन्हें धमकाया। इसके बारे में आपका क्या कहना है?
सरासर झूठ।
पहली बात ऐसी है कि ये वो मुझको जब भी मैं आता हूं सदन में दादा भैया ऐसे कहते रहते हैं, तो मैं उल्टा समझाता हूं कभी कभी, लेकिन रिस्पॉन्ड भी करता हूं। लेकिन उनको धमकाना ये बात सरासर झूठ है। उल्टा वो धमकाती है सबको। आप अगर देखोगे कि जब भी वो सदन में वक्तव्य करती है, खास करके महाराष्ट्र की सरकार के बारे में या आदरणीय मुख्यमंत्री जी के बारे में, तो उनके लफ्जों में आपको दिखेगा, उनकी बॉडी लैंग्वेज भी दिखेगा, वो बहुत घृणा करती है, तिरस्कार करती है। मैं उनको धमकाना, एक तो पहली बात ऐसी है कि मेरी जिंदगी में मैंने कभी किसी को धमकाया नहीं, महिलाओं को तो सवाल ही नहीं आता। भैया मैं शिवसैनिक हूं, महिलाओं को धमकाऊंगा। रही बात आज कुछ हुआ उनका कहना है, तो पहली बात ऐसी कि जो सदन में हुआ वो हुआ महाराष्ट्र की सरकार को बर्खास्त करने के लिए भाजपा का भाजपा के सांसद खड़े रहते रहे और चेयर से उनको अनुमति देती गए। इसके लिए हम लोग सब वेल में थे, घोषणा कर दे रहे थे। जाते समय मैंने उनको इस तरह से बोला तो मैं रुकना भी तो चाहिए ना, उनके इर्द गिर्द लोग बैठते तो उनको पूछो भैया मैंने इस तरह से धमकाया तुम्हें देख लूंगा, ये भाषा मेरी जिंदगी में नहीं होगा सर। और ये महिला है, इतना भी ध्यान में रखिए, और मैं शिवसैनिक हूं, ये काम नहीं करते हम। और हाँ उल्टा है कि उसको आदत है उनका, एक वहां अमरावती में उनकी जो जहां से वो जीत कर आई है वहां हमारे सांसद थे पहले अडसुल साहब, तो उन्होंने इनके ऊपर केस दर्ज की हुई है और वो केस दर्ज करने के कारण वो उस गुस्से में रहती है। केस की है, इनके जात का जो सर्टिफिकेट है वो कुछ गलत है क्या है, जो भी चल रहा है वो कोर्ट में चल रहा है, उसको लेकर वो बार बार जब भी वक्तव्य करती है तो हमारे आदरणीय उद्धव जी ठाकरे साहब को अवमानित करती रहती है।